आज हम बनाएंगे समा के चावल का पुलाव। इसके लिए मैंने यहाँ पर एक कप समा का चावल लिया है। सबसे पहले हम समा के चावल को अच्छे से धो लेंगे। इसको अच्छे से पानी से दो बार धो लेना है। इस तरीके से हम पानी निकाल लेंगे इसका और फिर से इसको एक बार पानी से धो लेंगे। अब ये जो चावल हैं इसको एक बाउल में लेंगे हम और इसमें डालेंगे पानी। इसको हम 10 मिनट तक भिगो के रखेंगे इस तरीके से। अब दूसरी तरफ मैंने एक कढ़ाई ली है, इसमें लेंगे एक बड़ा चम्मच घी। इसमें डालेंगे हम दो बड़े चम्मच काजू, दो बड़े चम्मच बादाम और एक बड़ा चम्मच मूंगफली। इनको अच्छे से फ्राई कर लेंगे हम घी में। इस तरीके से इनको अच्छे से फ्राई कर लेना है। अच्छे से फ्राई हो गए हैं, इनको निकाल लेंगे हम। अब सेम कढ़ाई में हम एक चम्मच घी और लेंगे। इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच जीरा, दो लंबी कटी हरी मिर्च, आठ से दस कड़ी पत्ता। इनको अच्छे से सोते कर लेंगे। इसके साथ ही इसमें डालेंगे हम दो हरी इलायची। ये सोते हो गए। अब इसमें डालेंगे हम आधा कप कटा हुआ आलू, आधा कप कटा हुआ गाजर। अच्छे से मिक्स करते हुए पकाएंगे हम इसको। इस तरीके से अच्छे से मिक्स करते हुए फ्राई करना है। अब हम इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच सेंधा नमक। इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसको ढक्कन लगाकर पकने देंगे। दो से तीन मिनट बाद हम ढक्कन हटा के चेक करेंगे। इसको एक बार चला लेंगे हम। आलू पक गया है। इस तरीके से आप चेक कर सकते हैं। देखिए इसमें चाकू आसानी से जा रहा है। हमारा आलू पक चुका है। अब हमने जो समा के चावल भिगो के रखे थे वो इसमें डाल देंगे। इस तरीके से डाल देना है। अब समा के चावल को हम लगातार चलाते हुए एक मिनट तक इसमें भुनेंगे। इस तरीके से लगातार चलाते हुए एक मिनट तक भुनना है। अब हम इसमें डालेंगे स्वादानुसार सेंधा नमक, एक छोटा चम्मच काली मिर्च पाउडर। इसके साथ ही हमने जो काजू, बादाम और मूंगफली फ्राई करके रखी थी वो इसमें डाल देंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस तरीके से अच्छे से मिक्स कर लेना है। अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे पानी। हमने यहाँ पर एक कप समा का चावल लिया था, इसलिए हम उसका दुगना यानी दो कप पानी लेंगे। हम जितना भी समा का चावल ले रहे हैं उसका दुगना पानी लेना है हमको। पानी डालने के बाद इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसको ढककर चार से पाँच मिनट पकने देंगे। पाँच मिनट बाद हम ढक्कन हटा के चेक करेंगे और इसको एक बार चला लेंगे। इस तरीके से हल्के हाथ से चला लेना है ताकि इसमें गांठें ना बंधे। समा का चावल पक गया है। अब हम इसमें डालेंगे एक नींबू का रस। रस डालने के बाद हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस तरीके से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हम इसको फिर से ढक्कन लगाकर एक मिनट तक पकने देंगे। एक मिनट हो चुका है, ढक्कन हटाएंगे। हमारे समा के चावल का पुलाव तैयार है। ऊपर से डालेंगे हम इसमें हरा धनिया और इसको हल्के हाथ से मिक्स कर लेंगे। समा के चावल का पुलाव हल्का सा नरम ही रखना होता है क्योंकि ये ठंडा होकर एकदम ड्राई हो जाता है। अब हम इसको गर्मा गर्म सर्व करेंगे। आपको हमारा वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट में बताएं और अच्छा लगा है तो फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें।